अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel K H online academy. तो स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 9.5 का क्वेश्चन नंबर थ्री। ठीक है जी, हमारा फोर्थ लेक्चर है एक्सरसाइज 9.5 पे। तो देखें जी क्वेश्चन नंबर थ्री कैसे करना है। X square plus x minus y d x, x square plus x minus y d x. आगे जी आपके पास है plus x d y is equals to zero, plus x d y is equals to zero. तो जी अब तक तो आपको पता लग गया होगा कि ये आपका m है और ये जो dy के साथ लिखा होता है वो आपका n है। जब लिख दिया कि सॉल्व बाय integrating factor, इसका मतलब है कि आपकी इक्वेशन नॉन एग्जैक्ट है, इक्वेशन आपकी नॉन एग्जैक्ट है। आप चेक भी कर सकते हैं, m का डेरिवेटिव लेना है y के हिसाब से, जब y के हिसाब से डेरिवेटिव लेना है इसका भी ज़ीरो हो जाना है, इसका भी ज़ीरो हो जाना है, यहाँ से आपके पास क्या बचेगा, माइनस वन। ठीक है, और जब मैं n का derivative with respect to x लूँगी तो यहाँ पे मेरे पास x ही है, जब मैं इसका derivative with respect to x लूँगी मेरे पास क्या हो जाएगा, वन। ये वन आ रहा है, ये माइनस वन आ रहा है, दीज आर नॉट इक्वल. ठीक है जी, तो फिर हम कुछ रूल पढ़ते हैं। तो पहला रूल है जी हमारे पास M y minus N x over N. ये आपके पास या तो फंक्शन आना चाहिए एक्स का, या अगर कोई कांस्टेंट भी हो तो भी चलेगा। ठीक है जी, तो इस केस में आप क्या करते हैं, आपका integrating factor होता है ई, ई की पावर में integral p of x into d x, ये आपका होता है जी integrating factor. अगर एक्स का फंक्शन आ रहा हुआ या कोई कांस्टेंट आ रहा हुआ, या यहाँ पे या और की चॉइस होती है, या कांस्टेंट आ रहा हुआ, तो आपका integrating factor ये होता है। ठीक है जी, पी ऑफ एक्स का क्या मतलब है कि आपका आंसर सिर्फ एक्स वेरिएबल में उसमें वाई शामिल ना हो। तो चलें जी चेक करते हैं आप ये वाली कंडीशन है M y minus N x over N. तो एम वाई मेरे पास है माइनस वन माइनस फॉर्मूले का, एन एक्स मेरे पास है वन। ठीक है जी, एन एन आपने ये लिखना है, डेरिवेटिव ना पुट कर दीजिएगा, एन मेरे पास ये है एक्स, तो यहाँ से मुझे नज़र आ रहा है कि इसमें वाई आने का तो कोई चांस ही नहीं है, minus minus plus one and one two, two by x. तो आपका integrating factor इस केस में क्या होता है, ई की पावर में पी ऑफ एक्स का मतलब है जो भी आपका एक्स वेरिएबल में आंसर आया, तो एक्स वेरिएबल में मेरा आंसर ये आया। ठीक है, तो मेरा integrating factor क्या हो जाएगा, minus two x d x. अभी आपके पास टू तो कांस्टेंट है, माइनस भी कांस्टेंट है, इंटीग्रल से बाहर चला जाएगा, one over x d x रह जाएगा। और वन ओवर एक्स ये आप बखूबी जानते हैं कि इंटीग्रेशन कैसे करते हैं, आपके पास लॉग ऑफ एक्स आ जाएगा। लॉग से पहले जब पावर लिखी, आपके पास कोई टर्म लिखी हो तो वो पावर में चली जाती है, तो ये जी मेरे पास आ जाएगा ई की power l n of x की पावर माइनस टू। अब आपको पता है कि लॉग और ई आपके पास एंटी होते हैं, कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास आ गया एक्स की पावर माइनस टू। और पावर को पॉजिटिव कैसे करते हैं, वन ओवर एक्स स्क्वायर करके। पावर को पॉजिटिव कैसे करते हैं, उसका रेसिप्रोकल ले लेते हैं। Integrating factor तो जी निकल आया। अब जो integrating factor निकल आया उससे आप अपनी पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दें, इधर भी मल्टीप्लाई कर देना है, इधर भी मल्टीप्लाई कर देना है। तो चलें जी मल्टीप्लाई करने लगे हम।
इक्वेशन है हमारे पास x square plus x minus y d x, इधर भी मैंने मल्टीप्लाई कर दिया वन ओवर एक्स स्क्वेयर से और यहाँ मेरे पास लिखा हुआ था माइनस एक्स, इधर भी मैंने मल्टीप्लाई कर दिया वन ओवर एक्स स्क्वेयर से इंटू डी डी वाई। ठीक है जी, ये एक्स इस एक्स से कट जाएगा, यहाँ मेरे पास रह गया minus one over x d y. इसी तरह जब मैं इसको अंदर मल्टीप्लाई करूँगी एक्स स्क्वेयर एक्स स्क्वेयर से कट जाएगा, यहाँ वन आ जाएगा प्लस यहाँ पे वन ओवर एक्स रह जाएगा माइनस यहाँ पे वाई ओवर एक्स का स्क्वेयर रह जाएगा इंटू ये आपके पास आ गया डी एक्स। कर दिया मल्टीप्लाई, सिंप्लीफाई कर लिया। अब आपने क्या करना है, m into d x plus n terms free from x, यानी कि एन की वो टर्म्स लेनी है जिसमें एक्स शामिल ना हो। तो आप देख सकते हैं यहाँ साइन के साथ देखना है, आपके पास एन की एक ही टर्म आ रही है उसमें एक्स शामिल है, तो मेरे पास कोई भी ऐसी टर्म नहीं है जिसमें एक्स शामिल ना हो। तो यहाँ क्या आ गया जी, नील। नील का मतलब है कुछ भी नहीं है। यहाँ आप अपना एम पुट कर दें one plus one over x minus y over x square, और इसको किसके हिसाब से इंटीग्रेट करना है जी, एक्स के हिसाब से। इंटीग्रल अलग अलग कर लें, वन पे भी है, वन ओवर एक्स पे भी है और minus y over x square पे भी है, और साथ आपके पास कोई कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन आ जाता है। ठीक है, बेशक इंटीग्रेशन करने के बाद लगा लें, बेशक यहाँ इंटीग्रल के साइन डाल के साथ ही लगा लें। तो वन की इंटीग्रेशन आपके पास क्या हो जाएगी, एक्स। वन ओवर एक्स की इंटीग्रेशन क्या होती है जी, एल एन ऑफ एक्स। यहाँ वाई आपके पास कांस्टेंट है, ये बाहर चला जाएगा, आपके पास रह जाएगा one over x square into d x. ये आपके पास आ गया जी x plus l n of x minus y. अब इसको नहीं लॉग में लिख देना, लॉग में सिर्फ तब जाता है जब पावर वन हो और नीचे वाले का ऊपर डेरिवेटिव हो। अब यहाँ पावर टू है, तो जब इसके इस तरह का केस आ जाए तो पावर के ऊपर ले जाके नेगेटिव कर लें। ये आपके पास वैसे ही माइनस वाई, अब एक्स की पावर माइनस टू को इंटीग्रेट करना है, पावर छोड़ के देखो एक्स का आगे डेरिवेटिव मौजूद है तो पावर में एक ऐड करके उसी से डिवाइड, तो ये मेरे पास आ गया जी x plus l n of x minus y, x की पावर माइनस वन और माइनस टू प्लस वन आपके पास क्या आ जाएगा माइनस वन। ये माइनस माइनस से कट गया, आपके पास आ गया जी x plus l n of x plus y x की पावर माइनस वन। तो पावर नेगेटिव है उसे पॉजिटिव कैसे करते हैं, नीचे ले आओ plus l n of x plus x, और यहाँ पे जी आपके पास है सम कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन। बेशक आप अपना क्वेश्चन को यहीं तक छोड़ दें, बेशक आप एलसीएम ले लें, तो एलसीएम लेंगे तो आपके पास आ जाएगा एक्स, यहाँ आपके पास बन जाएगा x square x into l n of x plus y is equal to some c. अब ये एक्स यहाँ डिवाइड हो रहा है, दूसरी साइड पे जाएगा तो आपके पास मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है जी, and that's all. Hope so कि आपको समझ आ गई होगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।